हल्लेव असलाम अलेकुम फ्रेंट्स वल्कम बैक टू मैं चैनल विलेज़ पूर्ट रेसेपी में आज हम आपके साथ स्यार करेंगे टमाटो फ्रूट्स मिक्स चेकनी यह बहुत ही टेस्टी रेसेपी है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर मेरी वीडियो आप स टमाटो चटनी बनाने के लिए हमने यहां पर कुछ ड्राइफ़ी लिए हैं काजू थोड़ा सा हमने लिए हैं खिस्मिस खजूर हमने लिए हैं 200 ग्रम हमने गुड़ लिए हैं आप चाहे तो सक्कार भी यहां पर इस्तमाल कर सकते हैं हमने यहां पर 300 ग्राम का टामाटर को रॉफली चॉप करके लिए हैं और हमने यहां पर कुछ सेब को कट करके लिए हैं और थोड़ा सा अद्रक लसन का पेश्ट, तेल और हमने यहां पर अंगुर लिए हैं अब हम चूला लागा दियूए, अब इसके ऊपर हम रखेंगे कढ़ाई कढ़ाई रखने के बाद हम तोड़ा सा इसे गरम होने दें गरम होने के बाद हम इसमें टालेंगे तेल हमने यहां पर टू टेबल स्पून तेल यहां पर डाल रहे हैं डालने के बाद हम यहां पर पांच फोर्ण डाल देंगे पांच फोर्ण थोड़ा सा लाल हो जाए अब इसमें हम आड़ करेंगे दो सुखा मिर्च अब थोड़ा सा हम यहाँ पर कड़ी पत्ता आड़ कर लेंगे कड़ी पत्ता आड़ करने के बाद हम यहाँ पर टमाटर को आड़ कर लेंगे टमाटर को तेल में मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे मसाले हमने यहाँ पर अद्रक लेशन का पेश्ट आड़ कर लिए अब हाप टीस्पून हम इसमें हल्दे आड़ कर लेंगे वान टीस्पून हमने मिर्च आड़ कर लेंगे जीरा पाउडर हाप्टी स्पुन हमने आठ कर लिए नमक स्वाद अनुसार अब इसको हम मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम इसे धांक के पाँच मिनिट के लिए पकाना है जब तक टमाटर सौफ्ट ना हो जाए तो चलिए फ्रेंड्स हमारा टेन मिनिट हो चुका है अब हम देखेंगे टमाटर देखिए फ्रेंड्स हमारा टमाटर पूरा सौफ्ट हो चुका है आप सब देख भी सकते है थोड़ा सा चम्मच बिमार के हम आपको दिखा रहे हैं पुरा सौफ्ट हो चुका है अब इसमें हम आड़ करेंगे गुड़ गुड़ हमने आड़ कर लिए अब इसको हम 5 मिनिट के लिए पकाएंगे जब तक गुड़ मेल्ट ना हो जाएंगे तो हमारा 5 मिनिट हो चुका है अब हम टमाटर को देख लेते हैं तमाटर के अंदर जो हमने गुड़ डाले थे वो प्रमेल्ट हो चुका है लिकुड फॉर में आ चुका है कॉलर भी बढ़िया हुआ है अब इसके अंदर हम आड़ करेंगे ड्राइफूट्स और फ्रूट्स अब हमने यहां पर अंगुर आड़ कर लिए सेब और यह ड्राइफूट्स आड़ करने के बाद अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं विसे फ्रेंड्स बहुत तरह के टमाटो चटनी होते हैं लेकिन यह फ्रूट्स मिक्स टमाटो सूट टमाटो चटनी बहुत ही टेस्टीर तरह से भी है आप इसे टेंडेस के लिए स्टोर करके भी खा सकते हैं यह कुछ खराब ही नहीं होगा यह रेसेपी आप एक बर ज़रूर बना के खाईए यह बहुत ही टेस्टी रेसेपी है फिर मुझे फिट्ब्रैक देना अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी देगे फ्रूट्स को थोड़ा सा पका लेंगे फाइप मिनिट के लिए तो फिर चलिए अब इसको हम ढांक लेते हैं अब थोड़ा सा हम इसे मिक्स कर लेते हैं देखें फ्रेंस हमारा टामाटर चटनी जेली में ट्रांसफ़र हो रहा है तो इसे हम पूरा पानी को सुखा लेंगे पका के तो चलिए फ्रेंस हमारा टामाटर चटनी हो चुका है रेडी अब इसको हम साफ कर लेते हैं देखें हमारा टामाटर चटनी पूरा जेली में ट्रांसफ़र हो चुका है तो चलिए इसको हम साफ कर लेते हैं यह बहुत ही सिंपल सा रेशिपी हो और टेस्ट भी बहुत ही है टामाटर चटनी का इसको आप कभी भी कहीं भी बना के खा सकते हैं यह बहुत ही आसन सा रेशिपी है तो फ्रेंड्स आज का रेसी भी आप सबको कैसा लगा प्लीज फिट बैक देना ना भूले और मुझे दीजे इजज़त असलाम आलेकूम